हेलो फ्रेंड, मैं anand_raj आप सबको भी देखिए ये जो टी टी ग्यारह जून को आवेदन छः से पच्चीस अप्रैल तक, देखिए जो चीज़ है पूरा फुल है, समझे। अब बताते हैं फर्जी कैसे है। देखिए सात तारीख को देखिए एक ये चीज़ बहुत पहले का है, समझे। एक चीज़ आपको पहले पढ़ाते हैं फिर उसकी इस पर आएंगे। देखिए आपको विधायक है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, वो पूछे कि आपको देखिए यहाँ पर उनका क्वेश्चन था, देखिए क्वेश्चन क्या है फिर आप बताएंगे। देखिए क्या तारीख को पहले देख लीजिए, यहाँ पर डेट आप देख लीजिए कि ये क्वेश्चन पूछा गया था विधानसभा में, देख लीजिए सात तीन दो हज़ार बाईस को, समझे। और एक क्वेश्चन पूछा गया और पूछा गया क्या कि देखिए पहले क्वेश्चन पूछते हैं तब विजय कुमार चौधरी जो शिक्षा मंत्री है क्या जवाब दिए, तब फिर आप अपने समझ जाइएगा कि ये फेक है, समझे। अब देखिए क्वेश्चन पूछे थे, क्या मंत्री शिक्षा विभाग यह बताने की कृपया करेंगे कि क्या यह बात, यहाँ देखिए इसको थोड़ा आप पढ़ देते हैं, आपको थोड़ा ब्लर दिखाई देगा लेकिन हम इसको पढ़ देते हैं, समझे। क्या यह बात सही है कि बिहार सरकार द्वारा प्राथमिक शिक्षकों की बहाली हेतु पात्रता परीक्षा, जिसे BTET हम लोग बोलते हैं, पात्रता परीक्षा प्रतिवर्ष आयोजित कराए जाने का प्रावधान है, परंतु वर्ष दो हज़ार सत्रह के बाद अभी तक प्राथमिक शिक्षक हेतु पात्रता परीक्षा का आयोजन नहीं किया गया है। यदि हाँ तो सरकार वर्ष दो हज़ार बाईस में प्राथमिक शिक्षकों के लिए पात्रता परीक्षा आयोजित कराने का विचार रखती है या नहीं। तो अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि अभी कुछ इसका नहीं है, लेकिन यहाँ डेट दे दिया। ये चीज़ आपका जो यहाँ पर जो ये तो है, फिर जवाब देंगे क्या विजय कुमार चौधरी जवाब बताया है। अब देखिए ये लिखा हुआ है, ये बहुत पहले का है, हमको लग रहा है दो हज़ार ये आपका सत्रह में जो टी टी हुआ था बिहार टेट उसी का है, समझे। कह रहा है एडमिट कार्ड सब दे दिया, मतलब अभी वो क्या जवाब देंगे विजय कुमार चौधरी। तो देखिए फर्जी है टी टी ग्यारह जून को, ये सब चीज़ क्या है आपका फर्जी है, समझे। तो वही क्वेश्चन पूछे आपके जो विजय कुमार चौधरी है कि, कि मतलब सरकार मतलब इस पर बताए कि मतलब क्या है। देखिए अब विजय कुमार जो चौधरी है क्या अब इसका जवाब दिए। देखिए लिखा हुआ है कि श्री विजय कुमार चौधरी माननीय मंत्री शिक्षा विभाग बिहार द्वारा दिए गए उत्तर। देखिए उत्तर क्या है लिखा हुआ है, वस्तु स्थिति यह है कि शिक्षा, अ, शिक्षक पात्रता परीक्षा के संदर्भ, यहाँ से पढ़िएगा आप, हम पढ़ देते हैं। वस्तु स्थिति यह है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा के संदर्भ आवश्यक दिशा निर्देश एन सी टी ई के द्वारा निर्गत किए जाते हैं, जिसके अनुसार केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार, देखिए केंद्र सरकार आपका सीटेट का एग्जाम लेती है, देख लीजिए, और राज्य सरकार आपका BTET लेती है, समझे। केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार से यह अपेक्षित है कि वर्ष में कम से कम एक बार शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन किया जाए। केंद्र सरकार द्वारा, देखिए अब क्या विजय कुमार चौधरी बोले कि केंद्र सरकार द्वारा सीटेट का तो हर साल एग्जाम लिया ही जाता है, कहने का मतलब उनका है केंद्र सरकार द्वारा वर्ष में कम से कम एक बार शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। यानी कह रहे हैं विजय कुमार जो चौधरी है बोल रहे हैं कि केंद्र सरकार द्वारा यानी सीटेट के द्वारा, सीटेट जो एग्जाम लेती है सीटेट, सीटेट केंद्र सरकार द्वारा वर्ष में कम से कम एक बार शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। राज्य सरकार द्वारा, अब देखिए नीचे क्या लिखे हैं, राज्य सरकार द्वारा वर्ष दो हज़ार सात सत्रह में, राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2017 में शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थी को वर्ष, देखिए अभी जो छठा चरण का बहाली हुआ है, छठा चरण का वर्ष 2019 से 20 में शिक्षक नियोजन की कार्रवाई में सम्मिलित होने का अवसर दिया गया है। यह नियोजन की कार्रवाई मार्च 2022 तक पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया। यानी जो आपका जो चौदह से सोलह जो दिया हुआ है आपका नियोजन, जो लास्ट काउंसलिंग होने वाला है, तो वही बोल रहे हैं विजय कुमार चौधरी कि हम बाईस मार्च 2022 तक पूर्ण करने का लक्ष्य रखा है। इसके उपरांत शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजन पर आवश्यकता आधारित निर्णय लिया जाएगा। अभी देखिए निर्णय ही लिया जा रहा है, उसमें दे रहा है पेपर में कि मतलब डेट आ गया, समझे। अभी इस आपका सात तारीख की क्वेश्चन पूछा गया था विधानसभा में, समझे। तो वही है कि आवश्यकता आधारित निर्णय लिया जाएगा। विदित हो कि बिहार राज्य के अभ्यर्थियों को भी केंद्र सरकार द्वारा आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर सम, मतलब सम्मिलित है। यानी कह रहा है कि मतलब यहाँ पर बिहार सरकार का जो वैकेंसी टीचर वाले आते हैं, वो कह रहे हैं विजय कुमार चौधरी कि बिहार सरकार का जो टीचर का वैकेंसी आता है उसमें सीटेट का मतलब मान किया गया है, समझे। तो वही बता रहे हैं कि हम नहीं लेंगे, समझे, और जो सीटेट हो रहा है उसके आधार पर, मतलब उनके कहने का एकदम जवाब सुन लीजिए। यहाँ पर देखिए एकदम लिखा हुआ है एकदम स्पष्ट कि विदित हो कि बिहार राज्य के अभ्यर्थियों को भी केंद्र सरकार द्वारा आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर सम्मिलित मतलब सम्मिलित है, समझे। यहाँ पे एकदम स्पष्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, समझे। तो देखिए अभी इनका विचार क्या है, विजय कुमार चौधरी बोल रहे हैं कि चलिए इस पर हम निर्णय लेंगे। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर बोले हैं कि हम क्या करेंगे कि आवश्यकता आधारित हम क्या करेंगे। यहाँ पर देख लीजिए कि इसके उपरांत शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजन पर आवश्यकता आधारित निर्णय लिया जाएगा, समझे। अब इस पर निर्णय लिया जाएगा और ये भी बात बोल रहा है, देखिए दोनों बात बोल रहा है कि हम लेवे लेंगे भी और हम नहीं लेंगे, हम तो सीटेट तो एग्जाम लेवे करती है हर साल, और उसका तो हम वैल्यू देवे किए हैं बिहार में कि जिनका सीटेट निकला होगा वो भी हम नियोजन में शामिल हो सकते हैं। आधारित है, विदित हो कि बिहार राज्य के अभ्यर्थी को भी केंद्र सरकार द्वारा आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में सम्मिलित किया जाता है, समझे। तो ये हो गया आपको। अब इससे आपको क्या पता चल रहा है कि ये चीज़ क्या है आपका, यहाँ से देख लीजिए आपको कि ये चीज़ क्या है आपका फेक है। देखिए हम कोई चीज़ है प्रूफ के साथ कोई चीज़ का वीडियो बनाते हैं, समझे, सोचा वीडियो नहीं बना देते हैं, समझे। तो टीईटी जो लिखा है टीईटी ग्यारह जून को आवेदन छः से पच्चीस एकदम फॉल्स है, फेक है, इसका कोई रिलेशन नहीं है बिहार टेट से, समझे, क्योंकि ये हमको लग रहा है दो हज़ार सत्रह का है, उसका पेपर का कट है, समझे। फिर लिखा है बिहार विद्यालय, उसको थोड़ा देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा की तिथि घोषित कर दी। अब इसका कहो जिक्र नहीं है, समझे। आपको बिहार विधानसभा में क्वेश्चन पूछे थे, उसका भी हम दिखा दिए हैं, समझे। तो ये चीज़ क्या है, कि आपका मतलब पूरा क्या है आपका कि मतलब ये चीज़ पूरा आपका फेक है, समझे। तो सोचा है कि आपको बताना जरूरी है क्योंकि हमसे बहुत स्टूडेंट पूछ रहा है। देखिए एक और चीज़ बताते हैं, दो को डाउट अभी चल रहा है स्टूडेंट को कि सीटेट बीस बाईस वाला का वैलिड होगा कि नहीं। देखिए जिनका नहीं निकला है सीटेट वही बोल रहे हैं वैलिड नहीं होगा, समझे। ये चीज़ कहूँ पे मेंशन नहीं किया गया है कि सीटेट आपका अभी कब सुने हुए हैं ये चीज़ कि जिनका सीट में मतलब ज्वाइनिंग हो गया और सीटेट नहीं वैलिड था तो वो हट गए, ये चीज़ कबो नहीं होता है, समझे। सिर्फ आप मतलब आपका बीस में एडमिशन करवाए थे इक्कीस में आप एग्जाम दे सकते हैं, समझे, ये चीज़ है। तो दो गो चीज़ बहुत ह्यूमर फैल रहा है, तो बीटेट का एग्जाम होगा और दूसरा कि बीस बाईस वाला का सीटेट क्या होगा, वैलिड नहीं होगा, समझे। बीस बाईस वाला का वैलिड होगा, मेरे अथी से हम बहुत आदमी से पूछे, समझे, बोल रहे हैं वैलिड होगा क्योंकि सेशन का आपका क्या होना चाहिए कि मतलब बीस में एडमिशन करवाए थे इक्कीस में आप दे सकते हैं, समझे, ये चीज़ है, समझे। तो जिनका नहीं निकला हुआ है वही बोल रहे हैं कि सीटेट वैलिड नहीं होगा। और ये जो बीटेट वाला है ये अभी हमको नहीं लगता है कि जो सातवां चरण आएगा उससे पहले नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्पष्ट देखिए यहाँ पर कह दिए हुए हैं आपके कौन, विजय कुमार चौधरी, कि हम क्या करते हैं कि मतलब जो सीटेट होता है उसको क्या करते हैं हम बिहार मतलब बिहार में बिहार के अभ्यर्थियों को बिहार का नियोजन जो आता है उसमें हम शामिल करते हैं, तो वही ले लेता है तो हम कला लेने जाए, समझे। लेकिन लेना चाहिए क्योंकि सत्रह के बाद अब बाईस हो गया, उनको लेना चाहिए, समझे। तो सोचे हैं कि आपको करवा देते हैं अपडेट में। Thank you.